सवाल है आपके लिए, भारत के समस्त स्थल भाग में कितने प्रतिशत भाग पर जलोढ़ मिट्टी है? तो इसका सही जवाब होगा चौबीस प्रतिशत भाग पर जलोढ़ मिट्टी है। ठीक है, बात करते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है आपके लिए, लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण हुआ है? तो इसका सही जवाब होगा आपके लिए काली मिट्टी का निर्माण होता है लावे से। अलग बात करते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, कौन सी मिट्टी जैव पदार्थ से भरपूर होती है? कौन सी मिट्टी जैव पदार्थ से भरपूर होती है? सही जवाब होगा आपके लिए काली मिट्टी। ठीक है, बात करते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है आपके लिए, किस मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट चट्टानों के विखंडन से होती है? तो इसका सही जवाब होगा काली मिट्टी है, वो इससे बेसाल्ट चट्टानों के विखंडन से इसका निर्माण होता है। बात करते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है आपके लिए, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है? तो इसका सही जवाब होगा काली मिट्टी है, जिसमें सिंचाई की आवश्यकता सबसे कम होती है, नहीं होती है। बात करते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपके लिए बनता है, भारत में लाल मिट्टी का विस्तार सबसे अधिक कहाँ पर हुआ है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? आंध्र प्रदेश व तमिलनाडु में इसका सबसे अधिक विकास हुआ है लाल मिट्टी का। बात करते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपके लिए बनता है, लाल मिट्टी में लोहे और एल्यूमिनियम के कण पाए जाते हैं, ये किस लिए पाए जाते हैं? ये कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं लेटराइट मिट्टी होती है, इसमें पाए जाते हैं लोहे और एल्यूमिनियम के कण। बात करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, धान की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? धान की खेती के लिए कौन सी उपयुक्त होती है मिट्टी? सही जवाब होगा दोमट मिट्टी है, वो सही जवाब है इसका। बात करते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपके लिए बनता है, मृदा अपरदन को कैसे रोका जा सकता है? तो मृदा अपरदन को कैसे रोकें? इसका सही जवाब होगा वन रोपण करके या वन रोपण के द्वारा मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल आपके लिए है, रेगुड़ मिट्टी सबसे अधिक किस राज्य में पाई जाती है? रेगुड़ मिट्टी, तो इसका सही जवाब होगा ये पाई जाती है महाराष्ट्र में पाई जाती है रेगुड़ मिट्टी। Subscribe, like, share, comment.